Hi everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं ये वाला डिज़ाइन लेके आई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए 15 फंदे के मल्टीपल में फंदे लेने हैं और प्लस सिक्स करना है। 15 प्लस 15 प्लस 15 करते जाएँगे, जितना भी आपका चौड़ा प्रोजेक्ट होगा आपको 15 प्लस करते जाना है और लास्ट में आपको करना है प्लस सिक्स, तो आपका परफेक्ट डिज़ाइन बन के आएगा। किनारे के फंदे भी उसी के अंदर आ जाएँगे। देखिए, आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर केवल एक डिज़ाइन बनाया है। देखिए, यहाँ पर जाली भी है और वो वाला डिज़ाइन भी है, तो आपको यहाँ पर मैं समझा देती हूँ। देखिए, जाली, ये जाली के अंदर तीन फंदे हैं और इसके अंदर देखिए तीन तीन फंदे का ये मोड़ है, तीन फंदे ये हैं, तीन फंदे ये हैं। तो इस तरीके से अगर हम गिनेंगे तो हमें काफ़ी दिक्कत होगी, इसके अंदर के अलग हिसाब लगाना होगा, इसके अंदर से अलग हिसाब। तो इसलिए मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि मैंने कहाँ से कहाँ तक डिज़ाइन में फंदे ले रखे हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से लेकर, ठीक है, यहाँ से मैंने हिसाब लगाया है, ये जाली भी मैंने छोड़ दी है, वो एक किनारे के जो मैंने प्लस सिक्स फंदे बता रही हूँ वो उसके अंदर गिनूंगी मैं बाद में, देखना। यहाँ पर देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक का हिसाब मैं लगा रही हूँ, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पंद्रह फंदे हैं। तो हमें करना है पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह करते जाना है पूरे प्रोजेक्ट में। जितना चौड़ा आपका प्रोजेक्ट होगा पंद्रह के मल्टीपल में फंदे लेने हैं। प्लस सिक्स में जो बता रही हूँ, देखिए प्लस सिक्स में से क्या किया है मैंने, दो फंदे इस साइड हैं, ठीक है, और चार फंदे यहाँ से लेकर यहाँ तक है, ठीक है। अगर हम अलग-अलग हिसाब लगाएंगे कि इसके अंदर इतने, इसके अंदर इतने, इसके अंदर इतने, देखिए आप देख सकते हैं कि अलग-अलग हिसाब लगाना काफ़ी मुश्किल है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से आपको हिसाब लगाना बता रखा है। आप यहाँ से लेकर यहाँ तक गिनिए, पंद्रह फंदे आएंगे, फिफ्टीन फंदे प्लस सिक्स करेंगे, दो ये और चार ये, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर मैंने फिफ्टीन प्लस सिक्स करके टोटल ट्वेंटी वन फंदे डाल दिए हैं। केवल एक डिज़ाइन में बनाऊंगी यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन की पहली सिलाई होगी और सीधी साइड होगी। तो फर्स्ट फंदा हम उतार लेंगे इस तरीके से, एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, इन दो फंदों को हमने एक साथ बुनना है। ये देखिए इस तरीके से बुनेंगे और एक बार धागा लपेटेंगे और अगला फंदा भी उल्टा बुनेंगे। तो ये तीन जो हमने अभी बुने थे, ये तीन फंदे, इनमें जो बीच बीच में जो जाली दिख रही है आपको वो बनेगी, ठीक है। अब अगले दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। ये देखिए एक और ये दो, दो फंदे उल्टे बुन लिए। अब धागा पीछे करेंगे, धागा पीछे करने के बाद यहाँ पर तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं, एक, दो और ये तीन।
तीन फंदे सीधे बुन लिए, अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा यहाँ पर उल्टा बुनेंगे, केवल एक फंदा बुनेंगे उल्टा, फिर से धागा पीछे करेंगे, यहाँ पर तीन फंदे फिर से सीधे बुन लेंगे, एक, दो और एक तीन। अब धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और एक दो। दो फंदे उल्टे बुनने के बाद अगले दो फंदों में हमने फिर से जाली बनानी है। ये देखिए, इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे इस तरीके से और फिर एक बार धागा लपेटेंगे तो अगले फंदे को भी उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। तो आपको पहली सिलाई में इसी तरीके से रिपीट करते जाना है। जाली भी छोड़ दी है मैंने, जाली स्टार्टिंग में मैंने फंदों में, डिज़ाइन के फंदों में नहीं गिनी है, तो जाली को भी छोड़ देंगे। एक दो तीन चार फंदे हम यहाँ पर अभी स्टार्टिंग में छोड़ देंगे, ठीक है। इनको छोड़ने के बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मोटी केबल से लेकर जो मैंने फंदे बताए हैं आपको वो मैंने बुन लिए हैं। तो इसी तरीके से अगर अगला डिज़ाइन आपका होगा तो फिर से यहाँ पर अगला डिज़ाइन आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं केवल एक ही डिज़ाइन बना रही हूँ, तो अब मेरा ये किनारा आ गया है। मैं इन दो फंदों को अब धागा पीछे करके सीधा बुन लूँगी। ये देखिए, पहली सिलाई आपको ये रिपीट करना है। अब दूसरी सिलाई बुनेंगे, ये उल्टी साइड है। तो अब देखिए फर्स्ट फंदा हम उतार लेंगे। फर्स्ट फंदा उतारने के बाद दूसरा फंदा उल्टा बुन लेंगे, ठीक है। अब देखिए इन दो फंदों को हमने ये जाली है तो जाली में हमने फिर से जाली बनानी है। लगातार इस तरीके से बुनते जाना है इसको, इसमें जाली आएगी जो आपको बीच बीच में दिख रही है। देखिए इन दो फंदों को इस तरीके से बुनेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर जाली करेंगे, फिर से लपेट लेंगे एक बार, जाली बन जाएगी, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम धागा पीछे कर लेंगे। दो फंदे हमने यहाँ पर सीधे बुनने हैं, एक और एक दो। दो फंदे सीधे बुनने के बाद हमने धागा अपनी तरफ करना है। धागा अपनी तरफ करने के बाद तीन फंदे उल्टे बुनने हैं यहाँ पर, जिसमें केवल चलती है। तीन फंदे इस साइड, तीन फंदे इस साइड, मैंने तीन तीन फंदे की केबल बनाई है। तो यहाँ पर एक, दो और एक तीन, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा आएगा। ये वही वाला फंदा है जो हमने इस साइड से एक फंदा उल्टा बुना था, वही फंदा है, यहाँ से वो एक फंदा सीधा बुना जाएगा। अब धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे यहाँ पर हम फिर से उल्टे बुनेंगे जो सीधी साइड से सीधे थे। अब धागा उस तरफ करेंगे, यहाँ पर दो फंदे सीधे बुन लेंगे।
धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए फिर से ये हमारी जो चैन, सॉरी ये आ गया हमारा जाली आ गई है। इस जाली को हम बुन लेंगे। इन दो फंदों को हमने देखिए एक फंदा है एक लपेटा हुआ है जो, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे तो इस तरीके से जाली आ जाएगी। अब देखिए अब लपेटेंगे इसमें धागा, अगले फंदे को उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब अगले दो फंदों को भी हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब हम बुनेंगे डिजाइन की तीसरी सिलाई। देखिए डिजाइन की तीसरी सिलाई है। फर्स्ट फंदा हम उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। सीधा बुनने के बाद धागे को हमने ऊन को अपनी तरफ करना है और इन दो फंदों को देखिए ये फंदा है और ये लपेटा हुआ धागा है, इसको हम एक साथ बुनेंगे, इससे जाली बनेगी। अब हम धागा लपेटेंगे सिलाई में इस तरीके से। लपेटने के बाद अगले फंदे को उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जाली बनना स्टार्ट हो गई है। अब देखिए धागे को हमने आगे ही रखना है। अब अगले दो फंदों को सीधा बुनना है। बस पहली सिलाई हमने रिपीट करनी है। थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देना है। यहाँ पर देखिए जो हमने एक फंदा उल्टा बुना है इसी में थोड़ा सा अलग करना है हमने। यहाँ पर हमने फंदे बढ़ाने हैं। हर सिलाई में, हर सीधी सिलाई में जब तक यहाँ पर पांच फंदे नहीं हो जाते हैं तब तक हमने सीधी सिलाई में एक एक फंदा बढ़ाना है। बाकी हमने पहली सिलाई की तरह रिपीट करती जानी है ये सिलाइयाँ, ठीक है। अब धागा पीछे करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन फंदे सीधे हैं, इनको हम सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन। ये देखिए अब धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए एक फंदा उल्टा जो मैंने अभी बताया था वो आ गया है। अब हमने एक फंदे में से बढ़ा के इसके दो फंदे करने हैं। देखिए आपका, अगर आपके पास कोई अलग तरीका है बढ़ाने का तो आप उस तरीके से भी बढ़ा सकते हैं, नहीं तो देखिए इसको, इस लूप को ऐसे इसमें डाल लीजिए या फिर यहीं पर इस तरीके से सिलाई डाल के इसको बुन लीजिए। एक फंदा ये हो जाएगा, एक फंदा ये हो जाएगा। यहाँ पर एक फंदे से दो फंदे हमने यहाँ पर बना लिए हैं। पहली सिलाई में हमने एक फंदा उल्टा बुना था, अब हमने यहाँ पर बढ़ा लिया है, यहाँ पर दो फंदे उल्टे हो गए हैं अब, ठीक है। अब हम धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे ये सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन। इन फंदों में ही हमारी केविल चलती है। देखिए जो मोटी सी केविल है बीच में, ये देखिए तीन फंदे ये हैं, तीन फंदे ये हैं, और बीच में देखिए जिसके बीच में मैंने मोटा सा पॉम पॉम बनाया है, देखिए यहाँ पर जो फंदे बढ़ रहे हैं एक के दो हो गए हैं, यहाँ पर हमने पांच फंदे होने तक यहाँ तक बढ़ाना है, तो उसी के बीच में मोटा वाला पॉम पॉम बनेगा हमारा, ठीक है। तो अब हम धागा आगे करेंगे।
एक, दो, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। अब देखिए यहाँ पर फिर से जाली आ गई है, इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे हम। ये देखिए एक हाथ बुन लिया, धागा लपेट लेंगे, अगले फंदे को भी उल्टा बुन लेंगे, यहाँ पर जाली आ जाएगी। अब दो फंदे लास्ट के बचे हुए इनको सीधा बुन लेंगे। तो देखिए तीसरी सिलाई में आपको इसी तरीके से रिपीट करते जाना है। अब बुनेंगे डिजाइन की चौथी सिलाई। चौथी सिलाई में आपको दिख जाएगा, देखिए जाली पे जाली, सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बुनते जाना है। तीन चार सिलाइयों के बाद दिखने लगता है, तो आपको सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा और जाली पे जाली करते जाना है। देखिए फर्स्ट फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए इन दो फंदों में हमारी जाली आ जाएगी, ये जाली है तो यहाँ पर इन दो को एक साथ बुन लेंगे हम, तो यहाँ पर जाली आ जाएगी और एक बार धागा लपेट के अगला फंदा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब हम धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे हैं, सीधे बुन लेंगे, एक और एक दो। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे यहाँ पर उल्टे आ जाएंगे, जो इस साइड से तीन फंदे सीधे हैं। ये देखिए एक, दो, दो और ये तीन। अब धागा पीछे करेंगे। देखिए यहाँ पर हमने शुरुआत में यहाँ पर एक फंदा किया था हमने उल्टा, अब दो फंदे हो गए हैं। उल्टी साइड से इनको हमेशा सीधा बुनना है। देखिए एक का दो किया है, यहाँ पर दिख रहा है। अब हम इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे, एक और एक दो। उल्टी सिलाई में यहाँ पर बढ़ाना नहीं है हमने, केवल बुन लेना है इन फंदों को, सीधी साइड से ही बढ़ाना है फंदा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक दो तीन। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे। आपको सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा करते जाना है, बाकी कुछ नहीं है। जाली पे जाली करते जाना है। ये देखिए यहाँ पर जाली आ गई है, इसको हम दो एक साथ बुन लेंगे, एक बार धागा लपेटेंगे और अगले फंदे को भी उल्टा बुन लेंगे, तो यहाँ पर जाली आ जाएगी। और लास्ट किनारे के फंदे हैं दो, इनको भी उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब हम बुनेंगे डिजाइन की पांचवी सिलाई। पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने कई बार आपको बता दिया है, यहाँ पर हमने केवल बीच में जो हमने फंदे बढ़ाने का जो सिस्टम है वही हमारा चेंज होगा। देखिए अभी दो फंदे हो गए हैं हमारे, अभी इस सिलाई में ये दो के तीन हो जाएंगे। बाकी उल्टे पे उल्टा, सीधे पे सीधा और जाली पे जाली करते जाना है, बाकी कुछ भी नहीं है। बहुत ही आसान डिजाइन है। ये देखिए अब देखिए अब हम धागे को आगे करेंगे और इन दो फंदों को एक साथ बुन के यहाँ पर जाली कर लेंगे। जाली करने के बाद यहाँ पर ऊन लपेटेंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ठीक है, अब अगले दो फंदे भी यहाँ पर उल्टे आ जाते हैं। देखिए दो फंदे उल्टे हैं, अब धागा पीछे करना है, तीन फंदे सीधे बुन लेने हैं। देखिए एक, दो और ये तीन। अब देखिए उल्टे दो फंदे आ गए हैं, शुरुआत में एक था, अब दो हो गए हैं, अभी हमने इनको तीन कर देना है। देखिए हम फर्स्ट फंदे को इस तरीके से बुन लेंगे और दूसरे फंदे के यहाँ से इस तरीके से इसको उठा के यहाँ से सिलाई डाल लेंगे, या फिर इसको आप सिलाई में इस तरीके से डाल लीजिए और एक फंदा इस तरीके से फिर अगला फंदा भी बुन लीजिए। यहाँ पर देखिए दो के तीन फंदे अब उल्टे बना दिए हैं मैंने, ठीक है। अब धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, देखिए तीन फंदे सीधे। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर दो फंदे उल्टे बुनेंगे सबसे पहले। ये देखिए अब अगली यहाँ पे जाली आ जाएगी। देखिए इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, अब लपेटेंगे धागा और इस फंदे को उल्टा बुन लेंगे। अब धागा पीछे करेंगे, दो फंदे लास्ट के सीधे बुन लेंगे। देखिए फ्रेंड्स बाकी कुछ भी नहीं है इसमें, बहुत ही आसान है डिज़ाइन। जब तक समझ में ना आए तब तक तो कठिन ही लगता है, समझ में आ जाए तो, तो फिर सरल लगने लगता है। अब देखिए अब हम डिज़ाइन की छठी सिलाई बुनेंगे। छठी सिलाई में भी आपको सीधे पे सीधा बुनना है, उल्टे पे उल्टा बुनना है और जाली पे जाली करनी है, बाकी कुछ भी नहीं है। देखिए छठी सिलाई फर्स्ट फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा उल्टा है उल्टा बुन लेंगे। अब हम यहाँ पर जाली बनाएंगे। देखिए इन दो फंदों को एक साथ बुन के एक बार धागा लपेटेंगे, अगले फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब धागा पीछे कर लेंगे, यहाँ पर दो फंदे सीधे हैं, इनको सीधे बुन लेंगे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ कर लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, अपनी तरफ करके देखिए यहाँ पर अब हमारे तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे हो गए हैं। अब जो एक फंदा उल्टा बुना था हमने स्टार्टिंग में, अब एक के तीन कर लिए हमने, इनको सीधा बुनना है हमेशा उल्टी साइड से। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली करेंगे, दो फंदे एक साथ बुन के जाली आ जाएगी। एक बार धागा लपेटेंगे, अगले फंदे को भी उल्टा बुन लेंगे, लास्ट किनारे के फंदे इनको भी उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब हम डिजाइन की सातवीं सिलाई बुनेंगे। फर्स्ट फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा, अपनी तरफ धागा करेंगे, जाली करेंगे, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब अगले दो फंदे भी उल्टे बुनेंगे, एक और ये दो। धागा पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे बुनेंगे।
धागा आगे करेंगे। देखिए यहाँ पर तीन फंदे कर लिए हैं हमने। अब यहाँ पे फिर से फंदा बढ़ाना है, यहाँ पे चार फंदे करने हैं। एक फंदा बुन लेंगे स्टार्टिंग का, कहीं पर भी आप एक फंदा बढ़ा लीजिए। यहाँ पर एक फंदा बढ़ा लेंगे इस तरीके से, यहाँ सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा बढ़ा लेंगे। देखिए अब यहाँ पर हमारे चार फंदे हो गए हैं। अब धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे पहले। अब देखिए यहाँ पर जाली आ गई है, इन दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे, धागा लपेटेंगे, अगले फंदे को उल्टा बुनेंगे तो यहाँ पर जाली आ जाएगी। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा और लास्ट का भी सीधा। ये देखिए जाली इस तरह की बन रही है यहाँ पर। ये देखिए अब डिजाइन की आठवीं सिलाई बुनेंगे। देखिए आठवीं सिलाई में भी आपको उल्टे पे उल्टे या सीधे पे सीधा, जाली पे जाली करना है, बाकी कुछ भी नहीं है। देखिए फर्स्ट फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, यहाँ पर जाली है, जाली कर लेंगे। <clears throat> Sorry, अब यहाँ पर दो फंदे सीधे हैं, सीधे कर लेंगे। बाकी आगे को भी हमने उल्टे पे उल्टा, सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा, सीधे पे सीधा बुन लेंगे लास्ट तक। यहाँ पर आठवीं सिलाई मैंने कंप्लीट कर ली है। अब डिज़ाइन की नौवीं सिलाई बुनेंगे। पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। देखिए एक दो और ये तीन। अब देखिए आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको दिखने लगा होगा। ये देखिए स्टार्टिंग में हमारा यहाँ पर एक फंदा उल्टा था, यहाँ पर तीन फंदे सीधे इस साइड थे, तीन फंदे सीधे थे, बीच में केवल एक फंदा उल्टा बुना था। आप देख सकते हैं बीच में हमने फंदे इतने बढ़ा लिए हैं, एक के चार कर लिए हैं। अभी लास्ट सिलाई है ये, लास्ट मतलब अब नहीं बढ़ाने हैं मतलब फंदे। अब देखिए यहाँ पे पांच फंदे हम कर लेंगे, एक फंदा फिर से यहाँ पर बढ़ा लेंगे हम। देखिए यहाँ पर बढ़ा देती हूँ मैं एक फंदा, ये देखिए एक, देखिए ये पांच फंदे मैंने यहाँ पर कर लिए हैं। अभी से अब यहाँ पर फंदे नहीं बढ़ाने हैं। तो यही था डिज़ाइन, बाकी कुछ भी नहीं है। बाकी तो देख सकते हैं आप कितना सरल है, सीधा उल्टा सीधा, बाकी कुछ भी नहीं है। अब देखिए लास्ट के तीन, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, हम इसी तरीके से बुन लेंगे, सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा और जाली पे जाली।
देखिए नवी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम डिज़ाइन की दसवीं सिलाई बुनेंगे। दसवीं सिलाई में भी आपको जाली पे जाली, उल्टे पे उल्टा, सीधे पे सीधा बुनते जाना है, बाकी कुछ नहीं है, कोई अलग नहीं है इसमें, घटाना बढ़ाना भी कुछ नहीं है। देखिए जाली करेंगे, लपेट लेंगे। ये देखिए अब आगे को सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा आप बुनते जाइए। मैं बुन लेती हूँ इसको। देखिए यहाँ पे दस सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम डिज़ाइन की ग्यारहवीं सिलाई बुनेंगे। फर्स्ट फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। यहाँ पे जाली करेंगे। देखिए दो फंदों को एक साथ बुन के यहाँ पर धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे तो यहाँ पर इस तरीके की जाली आएगी। अब दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक दो। अब यहाँ पर देखिए तीन फंदे सीधे आ जाएँगे, एक दो और ये तीन। अब यहाँ पर दो फंदे देखिए, इनमें से पांच फंदे हमारे उल्टे आ गए हैं। अब देखिए इस तरीके से हमने बढ़ाए थे। अब दो फंदे हम सबसे पहले उल्टे बुन लेंगे यहाँ पर, एक और ये दो। दो फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए इस जो गैप है हमारा, देखिए इसके अंदर जो ये मोटा सा पॉम पॉम आ रखा है बीच में, वो पॉम पॉम हमने बनाना है। धागा पीछे कर लेंगे। देखिए यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में एक होल दिखेगा, यहाँ पर होल है, जब हमने शुरू करा था तो इस तरीके से फंदा बढ़ाने से ये होल आ जाता है। तो इस होल में हम सिलाई को डालेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से देखिए ऊन ले लेंगे एक बार, और इसको ज़्यादा ढीला या ज़्यादा टाइट नहीं करना है, आपको नॉर्मल रखना है, नहीं तो ज़्यादा ढीला ज़्यादा टाइट करेंगे तो डिज़ाइन अच्छा सा पॉम पॉम नहीं बनेगा। एक बार ले लिया है, धागा आगे करेंगे, फिर से डालेंगे उसमें दो बार डालेंगे, मतलब कुल मिला के पांच बार इसी तरीके से हमने डालना है। दो बार डाल दिया, तीन बार डाला, धागा लिया, अब धागा आगे करके चौथी बार डालेंगे। ये देखिए फिर से धागा आगे करेंगे, ये देखा ये पांचवी बार डाल लिया हमने, इस तरीके से धागा ले लिया है। देखिए अब इस सारे धागों को हम इस साइड ले जाएंगे, इस वाली सिलाई में इस तरीके से यहाँ ले लेंगे। देखिए इन दो फंदों को छोड़ देंगे यहाँ, ये दो फंदे नहीं ले जाएंगे हम वहाँ। तो देखिए ये पा ये सारे धागे और एक फंदा जो बीच का, जो स्टार्टिंग में एक बीच फंदा था हमारा, और ये सारे धागे, ठीक है। ये देखिए एक फंदा ये ले लिया हमने, ये फंदा है, और ये सारे धागे जो अभी ले रखे हैं हमने, इनको इस तरीके से बैक लूप से हमने सारे धागे देख लेने हैं गए हैं कि नहीं, और एक फंदा ले लेना है बीच में, उसके उस फंदे के साथ ये सारे धागों को हमने इस तरीके से बुन लेना है। देखिए ये देखिए तो यहाँ पर एक पॉम पॉम बन के आ गया। देखिए आप आप देख सकते हैं पॉम पॉम बढ़िया सा पॉम पॉम बन गया है ये। तो इसी का बीच में आप देख सकते हैं इतना अच्छा ये पॉम पॉम बन के आता है। ये देखिए देखिए अब हम देखिए अगले दो फंदों को धागा आगे करके दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। ये देखिए अब धागा पीछे करेंगे, बाकी वही करना है हमने, सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा और जाली पे जाली। ये देखिए धागा आगे कर लेंगे, दो फंदे उल्टे, यहाँ पर जाली आ जाएगी, फिर लपेट लेंगे धागा, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे करेंगे। फ्रेंड्स केवल इसी बीच में तो है थोड़ा सा डिज़ाइन बनाना, ये बढ़ाना और ये पॉम पॉम बनाना, बाकी तो कुछ नहीं है, सीधा उल्टा और जाली। स्टार्टिंग में आपको ध्यान देना है कहाँ पर कितने फंदे क्या करने हैं। बाकी देखिए बहुत ही आसान डिज़ाइन है, एक बार समझ में आ जाएगा, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है बनने के बाद। आप देख सकते हैं मेरी स्वेटर कितनी अच्छी लग रही है। अब देखिए डिज़ाइन की बारहवीं सिलाई बुनेंगे। अब यहाँ पर हम अब फर्स्ट फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर यहाँ पर जाली करेंगे। देखिए एक बार धागा लपेट लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके दो फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने ये पांच फंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो इन पांच फंदों को हमने एक फंदा कर लेना है। जैसे स्टार्टिंग में एक फंदा था, फिर से हमने इसको एक साथ बुन लेना है पांचों फंदों को, ठीक है, बीच वाले पांच फंदे, तो इनको एक साथ बुन के हमने एक फंदा बना लेना है यहाँ पर। ये देखिए, ये देखिए फिर से हमारे वही फंदे आ जाएंगे जो हमने स्टार्टिंग में यहाँ पर किया था, ठीक है। अगले दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक दो सॉरी तीन फंदे, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, यहाँ पर दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे जाली करेंगे, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी ट्वेल्व रो बुनने के बाद, बारह सिलाई बुनने के बाद एक डिज़ाइन बन गया है। तो इन्हीं बारह सिलाइयों को हम रिपीट करते जाएंगे तो हमारा ब्यूटीफुल डिज़ाइन बन के आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पे फंदे भी मोड़ने हैं। अभी मैं आपको फंदे मोड़ना बता देती हूँ और दूसरा डिज़ाइन भी स्टार्ट हो जाएगा इसी सिलाई के साथ। तेरहवीं सिलाई है तो यहाँ पर ये फंदे मोड़ने भी हैं हमने और अगला डिज़ाइन भी स्टार्ट हो जाएगा। देखिए फर्स्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा, सॉरी, फ़र्स्ट फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करके इन दो फंदों को एक साथ फिर लपेट के एक जाली कर लेंगे। देखिए इस तरीके की जाली आ रही है, आप देख सकते हैं। ये देखिए अब यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बुनने हैं, एक दो, धागा पीछे करेंगे। यहाँ पर देखिए एक, सॉरी, यहाँ पे इनको बुनना नहीं है, मुझे माफ़ कीजिए। अब देखिए हमने इन फंदों को ट्विस्ट करना है। कैसे करना है, सारे फंदे हम पहले इस सिलाई में ले लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ये देखिए ये सात फंदे मैंने इस साइड ले लिए हैं। अब देखिए बैक साइड से हम इन चार फंदों को जो एक, देखिए इन तीन फंदों को छोड़ देंगे, एक दो तीन, यहाँ पर एक दो तीन चार, इन फंदों को मैं इस वाली सिलाई में लूँगी। ये देखिए यहाँ से एक दो तीन और ये इसको भी ले लूँगी और ये चार। ये देखिए इन चार फंदों को मैंने पीछे की साइड से यहाँ ले लिया है। अब अगले फंदे हम गिरा लेंगे ऐसे। गिराने के बाद देखिए अब इस वाली सिलाई में इन फंदों को लूँगी मैं, तीनों फंदों को। अब देखिए इन फंदों को इस साइड ले आऊँगी और ये फंदे इस साइड चले जाएँगे। अब फिर से इस सिलाई में डालूँगी एक दो और ये तीन। अब इन सारे फंदों को हमने बुन लेना है, एक दो तीन। तीन फंदे तो हमने सीधे बुन लेने हैं। एक फंदा धागा आगे करके उल्टा बुन लेना है। देखिए जो स्टार्टिंग में यहाँ पर डिज़ाइन स्टार्ट करते हुए एक फंदा उल्टा बुना था हमने, वही फंदा होगा ये, ठीक है। डिज़ाइन, अगला डिज़ाइन भी स्टार्ट हो रहा है और ये फंदे ट्विस्ट भी हो रहे हैं, मोड़ भी आ रहा है, ठीक है। अब धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, एक दो और ये तीन। ये देखिए मोड़ भी लिया है और अगला डिज़ाइन भी हो गया है। अब हम धागा आगे करेंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे करके यहाँ पर जाली करेंगे। ये देखिए धागा लपेटेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके एक फंदा सीधा और ये दो फंदा सीधा। देखिए फ्रेंड्स एक डिज़ाइन पूरा कर लिया है मैंने, ट्विस्ट कर लिया है और दूसरा डिज़ाइन भी डालना बता दिया है स्टार्टिंग करके। तो एक सिलाई मैंने बुन ली है, आपको इलेवन सिलाइयाँ और बुनेंगे तो देखिए ब्यूटीफुल डिज़ाइन आएगा। इस तरीके से रिपीट करते जाना है आपको। यहाँ पर एक फंदा मैंने आपको उल्टा बुना था अभी, तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ से यहाँ इसके अंदर हमने पांच फंदे बना लेने हैं। केवल सीधी सीधी साइड बढ़ाना है आपको, उल्टी साइड से नहीं बढ़ाना है। केवल सीधी साइड बढ़ा के जब यहाँ पर पांच फंदे हमारे हो जाएंगे बीच में, जो ही हम यहाँ पे पूरी कंप्लीट कर लेंगे तो हमारा पांच फंदे यहाँ पर बढ़ जाएंगे, ठीक है।
तो इसी तरह से रिपीट करते जाएँगे तो ब्यूटीफुल डिज़ाइन आएगा। आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है इस कलर में भी और अगले वाले इस वाले स्वेटर में भी। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, bye.